नमस्कार दोस्तों, Digital_Gurukul में मैं श्रीकांत आप लोग सबका एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो या तो किसी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हो, आपको ये जानना बहुत जरूरी है कि किस किस टॉपिक से एग्जामिनर जो है प्रश्न पूछा जाता है या तो कौन कौन सा टॉपिक आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो किसी भी एग्जाम में upcoming sports event यानी स्पोर्ट्स से प्रश्न बनते ही बनते हैं, उनमें से आगामी खेल कहाँ होने वाले, इनसे प्रश्न बहुत ज़्यादा बनते हैं। सो आज मैं इसी से संबंधित इंपॉर्टेंट खेल और उनके आयोजन स्थल से प्रश्न क्या-क्या बन सकते हैं उसको लेकर आया हूँ। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, अंत तक देखते रहिए। तो चलिए तो देर न करते हुए सेशन की शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न है कि 36वें राष्ट्रीय खेल 2020 का आयोजन भारत के किस राज्य में किया जाएगा, यानी नेशनल गेम्स 2020 कहां पर खेला जाएगा। तो सही उत्तर है 36वें राष्ट्रीय खेल 2020 का आयोजन भारत के गोवा में किया जाएगा। अब ये कितने नंबर का संस्करण होगा? ये इसका 36वां संस्करण होगा। सो डेफिनेटली इसका 37वां, 38वां या तो 39वां संस्करण कहाँ होगा ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है, या तो इसकी शुरुआत कब हुई ये भी पूछा जा सकता है। ये सब जानते हैं, पर उससे पहले आपको बता दूं कि 36वें नेशनल गेम्स 36वां जो होने वाला है गोवा में, वो कब से 4 नवंबर से 17 नवंबर तक प्रस्तावित है। और इसका शुभंकर यानी जो मस्कट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, रूबी गिला, क्या ये एक बुलबुल की प्रजाति है, रखा गया है। आपको बता दूं कि पहली बार 1924 में खेला गया था ये, बट 1924 में पहली बार ये लाहौर में खेला गया और पहले इसका नाम इंडियन ओलंपिक के नाम से जाना जाता था। पहली बार 1940 यानी 1940 में ये बॉम्बे में खेला गया और उसके बाद से नाम परिवर्तित करके इसका नाम क्या कर दिया गया, राष्ट्रीय खेल कर दिया गया। 36वां राष्ट्रीय खेल गोवा में खेला जाएगा। 37वां राष्ट्रीय खेल छत्तीसगढ़ में होगा 2021 में। 38वां राष्ट्रीय खेल 2022 में उत्तराखंड में प्रभावित प्रस्तावित है और 39वां राष्ट्रीय खेल 2023 जो कि है मेघालय में प्रस्तावित है। तो ये सारे प्रस्तावित है, संभावनाएं हैं कि इन जगहों पे होगी। अगर प्रश्न में पूछा जाए तो आप टिक लगा सकते हैं। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न कि हाल ही में कोरोना वायरस के कारण किस ग्रैंड स्लैम को रद्द करने की घोषणा कर दी गई। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। कोरोना वायरस को देखते हुए बहुत सारे खेलों को रद्द कर दिया गया या तो पोस्टपोन कर दिया गया, तो कौन से ग्रैंड स्लैम को जो है वो रद्द कर दिया गया? ग्रैंड स्लैम किससे संबंधित है? आपको बता दूं कि टेनिस से संबंधित है ग्रैंड स्लैम। चार इंपॉर्टेंट ग्रैंड स्लैम होते हैं और हाल ही में विंबलडन ओपन को पोस्टपोन कर दिया गया या तो पूरी तरह से कैंसिल कर दिया गया विंबलडन ओपन को कोरोना वायरस को देखते हुए। आपको बता दूं कि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद पहली बार ऐसा हुआ कि इस विंबलडन ओपन को जो है वो कैंसिल कर दिया गया। इसके पहले प्रथम विश्व युद्ध और द्वितीय विश्व युद्ध में ये कैंसिल किया गया था और तीसरी बार ये कैंसिल किया गया कोरोना वायरस के कारण 2020 में। इसके अलावा प्रश्न पूछा जा सकता है कि कितने ग्रैंड स्लैम होते हैं। टोटल चार ग्रैंड स्लैम होते हैं। टेनिस में बहुत ही इंपॉर्टेंट है Australian Open, Wimbledon, French Open और यूएस ओपन। इनमें से 2020 में ऑस्ट्रेलियन ओपन हो चुका है जिसके विजेता रहे हैं नोवाक जोकोविच। नोवाक जोकोविच का संबंध किस देश से है? तो ये सर्बिया के खिलाड़ी हैं। इसके अलावा फ्रेंच ओपन जो पोस्टपोन कर दिया गया है सितंबर 2020 तक के लिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है सारी चीजें।
अगला प्रश्न है कि खेलो इंडिया महिला अंडर 21 हॉकी लीग के पहले संस्करण का आयोजन कहाँ किया जाएगा? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो सही उत्तर है खेलो इंडिया महिला अंडर 21 हॉकी लीग के पहले संस्करण का आयोजन तीन जगहों पे किया जाएगा, दिल्ली, बेंगलुरु और भुवनेश्वर। ये तीन चरणों में किया जाएगा। फर्स्ट स्टेज दिल्ली में, सेकंड जो है बेंगलुरु में और तीसरा जो है भुवनेश्वर में खेला जाएगा। आइए इसके बारे में और थोड़ी जानकारी ले लेते हैं। इसे भारतीय हॉकी फेडरेशन के साथ मिलकर खेल प्राधिकरण ने मिलकर इसका आयोजन करने का फैसला लिया है। पहला चरण नई दिल्ली में मेजर ध्यानचंद स्टेडियम में खेला जाएगा। दूसरा चरण जो है बेंगलोर के साई स्टेडियम में खेला जाएगा। तीसरा चरण जो है भुवनेश्वर के कलिंग स्टेडियम में खेला जाएगा। पहले संस्करण में कुल चौदह टीमें भाग लेगी। इसके पहले खेलो इंडिया के द्वारा ही फर्स्ट यूनिवर्सिटी गेम भी खेला गया, जिसमें टॉप पे कौन सा यूनिवर्सिटी रहा आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। इसके अलावा खेलो इंडिया यूथ गेम का तीसरा संस्करण भी हाल ही में असम के गुवाहाटी में खेला गया, जिसमें विजेता रही महाराष्ट्र। अगला प्रश्न है कि कोविड नाइन्टीन यानी कोरोना वायरस के कारण टोक्यो ओलंपिक को कितने साल के लिए रद्द कर दिया गया? तो सही उत्तर है टोक्यो ओलंपिक को एक साल के लिए रद्द कर दिया गया कोरोना वायरस के प्रभाव को देखते हुए। ये घोषणा की गई कि ये जो ओलंपिक होने वाली थी जापान की राजधानी टोक्यो में, ये अब 23 जुलाई 2021 से इसकी शुरुआत होगी। अब जब बात आई है ओलंपिक की तो बता दो कि टोक्यो ओलंपिक जो 2020 में होना था अब 2021 में होगा और इसका शुभंकर क्या है? सोमाइती इसका शुभंकर है। इसके अलावा ये जो टोक्यो ओलंपिक होने वाली है इसका कितने नंबर का संस्करण है? तो इसका तैंतीसवां संस्करण है। आपको बता दूं कि पहले ओलंपिक खेल खेला गया था कहाँ? ग्रीस के एथेंस में खेला गया था अठारह सौ छियानवे यानी 1896 में। आपको बता दूं कि ओलंपिक खेल का आयोजन प्रत्येक चार वर्ष के अंतराल में किया जाता है। अब जब अपकमिंग स्पोर्ट्स वेन्यू की बात आई है तो 2021 में होने वाला है कहाँ पे? टोक्यो में। उसके बाद 2024 में होगा कहाँ? पेरिस में, और 2028 में होगा लॉस एंजलिस में। अगला प्रश्न है कि कोविड नाइन्टीन के कारण पैरालंपिक गेम्स को कितने साल के लिए रद्द कर दिया गया? तो ओलंपिक की तरह ही पैरालंपिक गेम्स को भी एक साल के लिए रद्द कर दिया गया, यानी ये भी अब कब होने वाला है? 2021 में होगा पैरालंपिक गेम। 25 अगस्त से ये शुरुआत होगी, होनी थी 25 अगस्त 2020 से शुरुआत होनी थी, पर ये पोस्टपोन करके यानी रद्द करके अब इसे 2021 तक के लिए डाल दिया गया। इसके अलावा बैडमिंटन फेडरेशन ऑफ इंडिया ने कोरोना वायरस महामारी की वजह से थॉमस और उबेर कप जो होनी थी, बहुत इंपॉर्टेंट इवेंट है बैडमिंटन की, इनको भी रद्द कर दिया गया। अब एक एग्जाम में रिसेंटली पूछ लिया गया कि कोविड नाइन्टीन का फुल फॉर्म क्या होता है, तो सी ओ फॉर कोरोना होता है, कोरोना we I for virus होता है, डी फॉर डिजीज होता है, कोरोना वायरस डिजीज। अगला प्रश्न है 2021 में होने वाले वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियनशिप को किस वर्ष के लिए स्थगित कर दिया गया?
तो सही उत्तर है कोरोना वायरस को देखते हुए वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियनशिप 2021 को एक साल यानी 2022 तक के लिए स्थगित यानी पोस्टपोन्ड कर दिया गया है। बात करते हैं वर्ल्ड एथलेटिक्स की, तो विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप 2021 की जगह अब 2022 में होगा। आपको बता दूं कि 2021 में ये अमेरिका के ओरेगन में होने वाला था, बट अब इसे 2022 तक के लिए जो है वो पोस्टपोन्ड कर दिया गया है। अगला प्रश्न है कि एफ आई बी ए महिला बास्केटबॉल विश्व कप दो हज़ार बाईस का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो सही उत्तर है एफ आई बी ए महिला बास्केटबॉल विश्व कप 2022 का आयोजन ऑस्ट्रेलिया में किया जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट इवेंट है, आपको ध्यान रखना है। अब ये तो क्लियर है कि महिला बास्केटबॉल विश्व कप 2022 की मेजबानी ऑस्ट्रेलिया करेगा। आपको बता दूं कि ऑस्ट्रेलिया दूसरी बार महिला बास्केटबॉल विश्व कप की मेजबानी कर रहा है। इसके पहले 1994 में भी इसने विश्व कप की मेजबानी की थी। ये 10 दिनों तक चलने वाला एक टूर्नामेंट है, 2022 में इसे खेला जाएगा। आपको बता दूं कि विश्व कप के दौरान कुल 38 मैच खेले जाएंगे। अब आपके मन में डेफिनेटली आएगा सर एफ आई बी ए इसका फुल फॉर्म क्या होता है? फेडरेशन इंटरनेशनल दी बास्केटबॉल इसका फुल फॉर्म होता है। एफ आई बी ए के अध्यक्ष है हमाने नियांग और फाउंडेशन हुई थी 18 जून 1932 को। हेडक्वार्टर है स्विट्जरलैंड में। अब अगला जो इवेंट है बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कि cricket विश्व कप 2023 का आयोजन इनमें से किस देश में किया जाएगा? तो 2023 में भारत में आयोजित किया जाएगा, इसलिए भी इंपॉर्टेंट है और cricket से प्रश्न बनने की संभावनाएं बहुत ज्यादा है। 2023 में भारत में आयोजित किया जाएगा, ये तो क्लियर हो जाता है। अब इसके बारे में क्या-क्या प्रश्न और बन सकते हैं। कब से कब तक खेला जाएगा? तो 9 फरवरी से 26 मार्च तक का आयोजन किया जाएगा 2023 में भारत में। ये इसका 13वां संस्करण होगा। इसके पहले 2019 में ये इंग्लैंड में खेला गया था और इंग्लैंड इसका विजेता रहा था। भारत ने अब तक दो बार वर्ल्ड कप जीता है, 1987 में और 2011 में दो बार वर्ल्ड कप भारत ने जीता, आपको पता होगा। अब रिसेंटली एग्जाम में पूछ लिया गया कि वर्ल्ड कप की शुरुआत कब हुई थी। 1975, 1975 में वर्ल्ड कप की शुरुआत हुई थी और पहली बार ये इंग्लैंड में ही खेला गया था। इसके अलावा बता दूं कि महिला विश्व कप 2021 में न्यूजीलैंड में आयोजित किया जाएगा। अब इसे आयोजित करती है कौन? आईसीसी के द्वारा इसे आयोजित की जाती है। तो आईसीसी की स्थापना 15 जून 1909 में की गई थी। इसका मुख्यालय कहाँ पे है? यूएई में। अध्यक्ष है कौन? शशांक मनोहर। सीईओ कौन है? मनु साहनी। इसके अलावा भारत में जो cricket होती है उसे बीसीसीआई कंट्रोल करती है। हेडक्वार्टर मुंबई में है। सीईओ राहुल जौहरी है। इसके प्रेसिडेंट है कौन? सौरव गांगुली। और फाउंडेशन हुई थी 1928 को। अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं विंटर ओलंपिक यानी शीतकालीन ओलंपिक के। वर्ष 2020-22 में होने वाला है कौन शीतकालीन ओलंपिक, किस देश में किया जाएगा इसका आयोजन? तो विंटर olympic 2022 का आयोजन किया जाएगा चाइना में। ये तो कंफर्म है कि विंटर olympic 2022 चाइना में किया जाएगा। इसके अलावा आगे 2022 में चाइना के बीजिंग में, 2024 में उसके बाद फ्रांस में किया जाएगा।
2026 में शीतकालीन जो किया जाएगा वो कहाँ? मिलान में किया जाएगा। 2028 में कहाँ किया जाएगा? यूएसए के लॉस एंजलिस में किया जाएगा। इसके अलावा अगर राष्ट्रमंडल खेल की बात करें तो 2022 में राष्ट्रमंडल खेल भी होने वाला है। कहाँ पे? यूके के बर्मिंघम में खेला जाने वाला है राष्ट्रमंडल खेल 2022। इसके पहले 2018 में हुआ था। अगला प्रश्न कि वर्ष 2023 में पुरुष हॉकी विश्व कप का आयोजन किस देश में किया जाएगा? मेंस हॉकी की बात की जा रही है तो मेंस हॉकी 2023 में आयोजित किया जाएगा हमारे देश भारत में ही। इससे पहले भी वर्ल्ड कप भारत में खेला गया था। कहाँ? भारत के उड़ीसा के भुवनेश्वर में खेला गया था। याद रखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा पूछा जा सकता है कि इस वर्ल्ड कप के स्टार्ट कब किया गया था? 1971 से ये खेला जा रहा है। अब तक सर्वाधिक बार जीत दर्ज की है पाकिस्तान की टीम ने। 1975 में भारत ने इससे एक बार जीत दर्ज की थी। 2018 में ये भारत में भुवनेश्वर यानी उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर में खेला गया। इसके अलावा इसका आयोजन इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन के द्वारा की जाती है। इसकी स्थापना हुई थी 7 जनवरी 1924 को। मुख्यालय लुशाने में है। अध्यक्ष हैं नरेंद्र बत्रा। अगला प्रश्न है कि एशियाई खेलों के 19वें संस्करण का आयोजन 2022 में किस देश में किया जाएगा? तो सही उत्तर है 2022 में ये चाइना के झांगझू सिटी में किया जाएगा। 19वां संस्करण एशियाई खेल का बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एशियाई खेल के 19वें संस्करण का आयोजन चाइना के झांगझू में किया जाएगा। एशियाई खेल के जो है 2026 में जापान में होगा। 2018 में ये इंडोनेशिया में खेला गया था। और इसे खेला किसके द्वारा जाता है, यानी किस कमेटी के द्वारा इसे आयोजित किया जाता है? तो ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया के द्वारा इसे आयोजित किया जाता है। इसकी स्थापना हुई थी 16 नवंबर 1982 को। मुख्यालय है कुवैत सिटी में। इसके अलावा नेक्स्ट जो है मैंने दिखा दिया यहाँ पे कहाँ होने वाला है, 2022 में चाइना में, 2026 में ये जापान में होगा। पहली बार 1951 में एशियन गेम्स खेला गया था, कहाँ पे? नई दिल्ली में। अगला प्रश्न है कि 2022 में फीफा विश्व कप का आयोजन किस देश में किया जाएगा? हम लोगों ने cricket देखा, हॉकी देखा, अब फुटबॉल की बारी है। बहुत ही इंपॉर्टेंट इवेंट है तीनों ही। तो फुटबॉल विश्व कप 2022 में होने वाला है, ये भी प्रश्न बन सकता है कि कब होने वाला है। तो 22वां कहाँ खेला जाएगा? कतर में खेला जाएगा, क्लियर हो जाता है। ठीक है, फीफा विश्व कप की बात की जा रही है। 2026 में ये कहाँ होने वाला है? कनाडा, मैक्सिको में होने वाला है। 2018 में रसिया में आयोजित किया जा, किया गया था। फ्रांस ने क्रोएशिया को हराया था, कब? 2018 में। और 2022 में ये कतर में खेला जाएगा, याद रखिए। अब अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल को आयोजित कौन करता है? इसे आयोजित किया जाता है फीफा के द्वारा, एफ आई एफ ए। बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बहुत बार पूछ लिया गया इसका फुल फॉर्म क्या होता है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है पूछा जाए तो ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है। और इसके प्रेसिडेंट कौन है? गियानी इन्फेंटिनो इसके प्रेसिडेंट है। 2022 में कतर में, 2026 में इसे तीन जगहों पे खेला जाएगा, कनाडा, मैक्सिको और यूएस, इन तीन जगहों में मिलाकर खेला जाएगा।
अगला प्रश्न है कि महिला टी ट्वेंटी विश्व कप का आयोजन 2020 में किस देश में किया जाएगा? तो सही उत्तर है ऑस्ट्रेलिया में आयोजन किया जाएगा। टी ट्वेंटी विश्व कप, महिला टी ट्वेंटी विश्व कप का कब 2020 में ऑस्ट्रेलिया में आयोजित किया जाएगा। अब यहाँ पे बात करते हैं टी ट्वेंटी की। टी ट्वेंटी विश्व कप दो हज़ार टी ट्वेंटी विश्व कप को हम लोग दो भाग में डिवाइड कर सकते हैं, एक तो पुरुष विश्व कप और दूसरा महिला विश्व कप। आपको बता दूं कि 2016 में भारत में आयोजित किया गया था टी ट्वेंटी पुरुष विश्व कप। वेस्ट इंडीज ने इंग्लैंड को हराया था। इसमें 2020 में ऑस्ट्रेलिया में आयोजित किया जाएगा और 2021 में जो है वो भारत में आयोजित किया जाएगा। अगर महिला टी ट्वेंटी विश्व कप की बात करें 2018 में वेस्ट इंडीज में आयोजित किया गया था, ऑस्ट्रेलिया ने इंग्लैंड को हराया था और चौथी बार विजेता बनी थी कौन? ऑस्ट्रेलिया। 2020 में इसे आयोजित किया जाएगा ऑस्ट्रेलिया में और 2022 में इसे दक्षिण अफ्रीका में आयोजित किया जाएगा। अब अगर पूछा जाए कि खेलो इंडिया यूथ गेम के तीसरे संस्करण का आयोजन भारत के किस राज्य में किया गया, बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ये भारत के असम में आयोजित किया गया खेलो इंडिया यूथ गेम का तीसरा संस्करण, बहुत इंपॉर्टेंट है। असम के गुवाहाटी में खेलो इंडिया यूथ गेम का तीसरा संस्करण खेला गया। इसमें टॉप पे कौन रहा? इसमें टॉप पे महाराष्ट्र रहा है खेलो इंडिया यूथ गेम के तीसरे संस्करण में। आपको बता दूं कि खेलो इंडिया यूथ गेम के पहला संस्करण जो है वो खेला गया था नई दिल्ली में, दूसरा संस्करण महाराष्ट्र में और तीसरा संस्करण जो खेला गया हाल ही में असम में। पहले संस्करण में हरियाणा विजेता था, दूसरे संस्करण में महाराष्ट्र विजेता रहा और तीसरे संस्करण में भी महाराष्ट्र विजेता रहा। अगला प्रश्न है कि 2021 में विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप का आयोजन किस देश में किया जाएगा? बहुत इंपॉर्टेंट है। तो विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप आयोजित किया जाएगा 2021 में भारत की राजधानी दिल्ली में, बहुत इंपॉर्टेंट है। 2021 में पहली बार विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप की मेजबानी हमारा देश भारत करेगा, इसलिए बहुत भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं राष्ट्रमंडल खेल यानी कॉमनवेल्थ गेम्स की। राष्ट्रमंडल खेल के 22वां संस्करण का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो इसके 22वें संस्करण का आयोजन किया जाएगा इंग्लैंड के बर्मिंघम में खेला जाएगा। पहला कॉमनवेल्थ गेम 1930 में खेला गया था और इस बार राष्ट्रमंडल खेलों का 22वां संस्करण होगा। कहाँ पे खेला जाएगा? इंग्लैंड के बर्मिंघम में खेला जाएगा। अभी हम लोगों ने देखा कि पुरुष हॉकी विश्व कप खेला जाएगा कहाँ पे? भारत के भुवनेश्वर में खेला जाएगा। 2022 में महिला हॉकी विश्व कप भी होने वाली है, ये कहाँ खेला जाएगा? तो ये दो जगहों पे खेला जाएगा, स्पेन और नीदरलैंड में खेला जाएगा। याद रखिए कि कितने नंबर का संस्करण होगा 2022 में महिला विश्व कप का, ये 15वां संस्करण होगा 2022 के महिला विश्व कप का, जो कि स्पेन और नीदरलैंड में खेला जाएगा। अगला प्रश्न है कि 2023 में एफआईबीए पुरुष बास्केटबॉल विश्व कप का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो सही उत्तर है 2023 में आयोजित किया जाएगा। पुरुष बास्केटबॉल विश्व कप कहाँ आयोजित किया जाएगा? तीन जगहों पर आयोजित किया जाएगा, इंडोनेशिया, जापान और फिलीपींस में। बात आई है बास्केटबॉल विश्व कप की।
अब यहाँ से पूछा जा सकता है कि इसके पहले विश्व कप कहाँ हुआ था बास्केटबॉल का, तो 2019 में खेला गया था चाइना में, जिसमें विजेता कौन रहा था? विजेता स्पेन रहा था, उपविजेता अर्जेंटीना रहा था। इसके बाद 2019 के बाद 2023 में खेला जाएगा इंडोनेशिया, जापान और फिलीपींस में मिलाकर। इसे आयोजित कौन करता है? आई फाइव बी ए द्वारा आयोजन किया जाता है। एफ आई बी ए का फुल फॉर्म है फेडरेशन इंटरनेशनल दी बास्केटबॉल, यानी कि federation international the basketball association इसका फुल फॉर्म होता है। मुख्यालय कहाँ पे? मुख्यालय स्विट्जरलैंड में है और 18 जून 1932 को इसका फाउंडेशन हुआ था। अगला प्रश्न कि 2023 में रग्बी विश्व कप का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो यहाँ एक प्रश्न बन जाता है कि रग्बी विश्व कप कब खेला जाएगा? तो 2023 में खेला जाएगा। कहाँ खेला जाएगा? तो फ्रांस में आयोजन किया जाएगा। इसके अलावा कोरोना वायरस के कारण हाल ही में विश्व स्नूकर चैंपियनशिप को भी स्थगित कर दिया गया और 2023 में रग्बी विश्व कप खेला जाएगा फ्रांस में। दोस्तों आज के लिए इतना ही। आज के लिए आपका क्विज का प्रश्न है कि 2019 फीफा महिला विश्व कप का आयोजन किस देश में किया जाएगा? हम लोगों ने देखा कि फुटबॉल पुरुष विश्व कप का आयोजन कहाँ किया जाएगा। क्या आप बता सकते हैं कि फीफा महिला विश्व कप 2019 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? यूएसए, नीदरलैंड, फ्रांस और जापान। आप इसका उत्तर मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। दोस्तों आज के लिए इतना ही। जल्द ही लौटेंगे नई वीडियो नई नॉलेज के साथ। तब तक हंसते रहे, मुस्कुराते रहिए। Thanks for watching my video. जय हिंद, जय भारत दोस्तों।